पूर्वो प्राश्ट्रपती हामिद अंसारी अपनी नई किताब बाई मैनी आ हैपी एक्सिडेंट को लेकर चर्चा में हैं किताब को लेकर इन दिनों अलग-अलग मेडिया संस्थानों में उनके इंटर्विव चल रहे हैं ऐसे ही एक इंटर्विव में जब उनसे मुस्लिमों के डरवाले उनके खूब चर्चित बयान पर बार-बार सवाल किये गए तो वे अचानक उट कर चले गए आखिर क्यों चुबा हामिद अंसारी को ये सवाल इस रिपोर्ट से जानिये भारत के पूर्व उपराश्ट्रपती हामिद अंसारी ने अपनी नई किताब को लेकर एक न्यूस चैनल को दिये गए इंटर्विव में कहा कि सेक्लिरिजम सरकार की डिक्षनरी से गायब हो चुका है हाला कि मुसल्मानों में असुरक्षा के अपने बहुत चर्चित बयान से जुड़े सवालों के इंटर्विव में बार बार पूछे जाने पर उन्होंने ना सिर्फ इंटर्विव लेने वाले शक्स की मानसिक्ता पर सवाल उठाया बल्कि अच्छानक इंटर्व्यू से भी उठकर चले गए। दरसल एक इंटर्व्यू में अंसारी ने अपनी किताब में लिखी बात को दोहराते हुए कहा कि आज सरकार की डिक्ष्णरी में सेकलोरिजम शब्द है ही नहीं। ये पूछे जाने पर कि क्या 2014 से पहले सरकार की दिक्ष्णरी में ये शब्द था तब उनका जवाब था हाँ लेकिन परियाप्त नहीं। इसके बाद इंटर्व्यू लेने वाले ने एक के बाद एक काउंटर सवाल पूछना शुरू किया। इस क्रम में उनके सवालों में हिंदू आतंगवार से लेकर तुष्टिकरन औ अनसारी का जायका ही बिगार दिया। इस पर उन्होंने कहा कि इस तरह की बात उन्होंने तो नहीं की है। इतना ही नहीं। आगे अनसारी ने कहा कि किसी A, B, C की कही बातों को मुझसे मत जोड़िये। जिन्होंने ये बात कही उनसे ही पूछिये। इसके बाद इंटर्व काल के आकरी दिन कह दिया कि मुस्लिम और सुरक्षित है इसकी क्या वज़ा है इंटर्वियू लेने वाले के इस सवाल पर अंसारी ने कहा कि उन्होंने ये बात पब्लिक परसेप्शन के अधार पर कही है इसी सिलसले में उन्होंने लिंचिंग का भी जिक्र किया काउंटर कोई सीधा जवाब ना दे कर टालने की कोशिश कर रहे थे वह बार-बार अपनी किताब के फुटनोट को ध्यान से पढ़ने की बात कह रहे थे इसी दोरान इंटर्वियू लेने वाले शक्स ने कहा कि इंटर्वियू का मकसद उनकी किताब का प्रचार करना नहीं बलकि उस आफ का रिव्यू किजिए आपकी मान सिकता ठीक नहीं है यह कहते हुए हामिद अंसारी अचानक ठैंक्स कहकर इंटर्वियू से उठ गए भारत के उपराश्य पती हामिद अंसारी ने अपनी नई किताब बाइ मैनी अहापी एक्सिटेंट री कलेक्शन ओफ लाइफ में भी लिखा है कि इन दिनों हो रही घटनाओं ने कुछ तबकों में नाराजगी पैदा की है अब इस पंती के जर्ये उन्होंने सीधे सीधे मुसल्मानों पर हो रहे अत्याचार की बात की है लेकिन हिंदूओं पर हो रहे अत्याचार के सवाल पर वे इंटर्वियू से ही उठकर चलते बने अभी के लिए बस इतना ही आप देखते रहिए कैपिटल टीवी नमस्कार अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करे हमारे चानल को सब्सक्राइब करे और हाँ बेल आइकन दबाना ना भूले ताकि आप तक हमारे वीडियो अग नोटिफिकेशन पहुचती रहे आप अपना सुधाब हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं हमारे साथ चुर्णे के लिए शुक्रिया